नमस्कार दोस्तों, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है। साउड एक्ट्रेस मम्ता मुहंदास ने चौकाने वाला खुलासा किया है। रविवार को अपनी कुछ सेलफी शेयर करते हुए एक्ट्रेस ने बताया कि वह एक बड़ी आटो इम्म्यून बीमारी से जूज रही है। मम्ता ने बताया कि उन्हें वीटी लोगो हो गया है। अपने पोस्ट में मम्ता ने बताया कि वो अपना रंग हो रही है। मम्ता मुहंदास कैंसर सर्वाइवर है कुछ सालों पहले उनका कैंसर वापिस आ गया था इसके बाद उन्होंने अमेरिका में अपना इलाज करवाया था क्या है विटी लोगो विटी लोगो जिसे हम सफेद दाग की समस्या भी कहते हैं यह एक प्रकार का चर्म रोग है इस बिमारी में शरीर के कई हिस्सों में सफेद दाग बन जाते हैं यह शरीर के किसी भी भाग में हो सकते हैं देखने में ये बिलकुल ऐसे लगते हैं जिसे किसी ने वैक्ति के शरीर के उपरी भाग में चमड़ी को निकाल दिया हो लेकिन वास्तव में ऐसा होता नहीं है इस रोग को लेकर लोगों के मन में कई तरह की भ्रामतिय है कि ये रोग एक वैक्ति से दूसरे में फैलता है लेकिन ऐसा नहीं होता किन कारणों की वज़ा से हो सकती है ये बिमारी इस बिमारी के होने के पीछे डॉक्टर्स बताते हैं कि जब हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम यानि प्रतिरक्षा प्रणाली हमारे ही शरीर को नुकसान पहुचाने लगता है तब ऐसा होता है इस रोग में शरीर में मेलन नोसाइटिस सेल्स यानि तवचा में रंग बनाने वाले कोशिकाइन नर्ष्ट हो जाती है या फिर काम करना बंद कर देती है इस वजह से तवचा और बालों का रंग हलका होने लगता है या फिर सफेध हो जाता है इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति के माता-पिता में किसी को यह बिमारी है तो दो से चार फीसिती लोगों क लगती है कि क्या है लक्षन इस बिमारी के कई लक्षन है जिससे इसे पहचाना जा सकता है इसका सबसे पहला और शुरुवाती कारण है कि व्यक्ति की तवचा करंग फीका पढ़ने लगता है और उसी जगा पर बाल भी सफेध होने लगते हैं वहीं अगर शरीर में कोई भ परकाश के प्रती सब्वेधन शीलता नाभी कमर जांग के पास छोटे सफेध धब्बे होना आदी इसके लक्षन है तो दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा वीडियो को लाइक शेयर और चैनल क सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा